इस वीडियो को प्लीज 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 इसकी मत करना अगर आपको इंग्लिज का सेक्शन बहुत कमजोर लगता है तो अगर आप इंग्लिज में strong हैं अगर आपके इंग्लिज काफी हैं आप competition में इंग्लिज सेक्शन में maximum score करते हैं तो आप इस वीडियो को skip कर सकते हैं लेकिन अगर आपके इंग्लिज सबजेक्ट बहुत weak हैं competitions में जो भी English grammar पूछी जाती है उसके साथ आपका 36 का अंकड़ा है मतलब कि ना वो आपको भाती है ना आप उसको भाते हो ना वो आपको समझ पाती है ना आप उसको तो इस अंकड़े को मैं आज कम करने जा रहा हूँ इस वीडियो के मात्यम से इस वीडियो के साथ बने रहिएगा कहीं जाएगा मत्व वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आपसे एक request है चिंता मत करो दोस्तों लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट मैं ऐसा आज आपको कुछ नहीं बोलने वाला ठीक है आपका मन हो तो लाइक करिएगा सब्सक्राइब करिएगा या अपनी राय मुझे कमेंट बॉक्स में टाइप करके भीड़िएगा टॉंट परी मैं ऐसा आपको कुछ नहीं बोलने वाला मेरी request आप से के वल इतनी है कि आप इस वीडियो को देखने से पहले अपने साथ दो तीर एफोल शीट अपने पास रखिए और अपना एक पैन लेकर आईए इस वीडियो को अभी इसी वक्त यहाँ पर पॉस करिए ये 36 का आगड़ा मुझे कम करना है इसमें आप मेरा पुरा सयोग करेंगे ठीक है अगर आपको इंग्लीज से काफी डर लगता है तो believe me मुझे पर यह इसवास रखिए मैं इस डर को आपके आज खतम करने वाला हूँ जल्दी पास करिए और पैन पेपर लेके आईए चलिए दोस्तों सुरू करते हूँ आज का अपना ये वीडियो देखे आप जो भी एक्जाम देंगे उसी पैटन पे बेस मैंने कुछ कुश्टन सा सेट करें आपके सामने सेम यही पैटन आपको रियर एक्जाम में देखने को मिलेगा और यह जितने भी कुश्टन में आपको दिखाऊंगा इस वीडियो में टोटल मैंने 25 कुश्टन रखे हैं 25 कुश्टन ऐसे से के प्रिवेस एक्जाम में पूछे गए हैं प्रिवेस एक्जाम के कुछ कुश्टन सेट की मेरे बबाब भुग रखे थी तो वहाँ से मैंने इस कुश्टन का सेलक्शन करा है और 2017 में जिनकी पूछी जाने के संभावना बहुत अधिक है बच्चों इस वीडियो को बड़े ध्यान से देखिएगा जो भी रूल में आपको बताऊंगा वो आप प्लीज राइट डाउन जरूर करना चलिए सुर करते हैं आज के अपने ये वीडियो पहला कुश्टन देखिए इसमें पूछ रहा है हमसे क्या best expresses the meaning of the given word इसका मतलब यह हुआ कि हमको इसका synonymus choose करना है कि इसका समानार्थी सब्द क्या होगा ठीक है देखिए पहला बड़ होन्चो ठीक है होन्चो का जो meaning होता है जो इसका मतलब होता है वो होता है किसी organizations में किसी company के अंदर जो हमारा main in charge होता है ठीक है तो उसको हम क्या कहते हैं उसको हम कहते हैं boss तो इसका जो right answer होगा वो होगा हमारे पास क्या C boss ठीक है और जो options A है representative का मतलब होता है परतिनीदी करने वाला worker का मतलब जो कारे करता होते हैं वो और contractor का मतलब होता है ठेकेदार तो किसी भी company का जो head होता है उसे हम बोलते है होन्चो यह हमको नहीं पता होता maximum हम लोग किसी company में काम करते हैं हम maximum या तो boss बोलते हैं या फिर हम लोग sir बोलते हैं उनको बट उनको हम लोग honcho बोलते हैं जो मारा बेटी सुरूल था तो वहाँ पर जो push निकलती थी वहाँ पर maximum लोग अपने जो senior जो अपने boss होते थे उसको boss की जगे पर honcho बोल जाता था तो यह word जो adopt करा गया है यह वहाँ से करा गया है ठीक है चलिए बढ़ते हैं question number two की हो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह questions काफी अच्छे से समझ में आ गया होगा ठीक है question number two है हमारे पास में question number two है free ठीक है आप इस video को pause करिए अगर आपका English का section काफी अच्छा है आपको लगता है कि ठीक है इंग्रीस में आप maximum score कर पाते हैं तो आप मेरे हर एक next questions पर बढ़ते ही आप तुरह तुस वीडियो को pause कर लिजे अपना right answer अपने paper पर लिखिए और final जोगी आपका score बनता है वो आप मुझे comment box में लिख कर भेज सकते हैं चलिए बात करते है फ्रे की देखिए हाँ एक बात और कि आप कोई भी question अगर solve कर रहे है तो उसको कम से कम 30 second में आपको अपना answer देना होगा ठीक है mock test की speed को भी maintain करना exam के लिए बहुत important होता है ठीक है देखिए alliance का मतलब होता है सयोग करना किसी का ठीक है jubilance का मतलब होता है खुशी देखिए jubilance भी वर काफी बार exam में पूशा गया है तो आप इसको script नहीं करेंगे jubilance जो होता है happy का synonymus होता है लेकिन happy और jubilance में फरक होता है मैंने आपको अपने mock test 1 या mock test 2 में बताया था इसी सम्मंदित मैंने questions आपको दिया था jubilance का मतलब होता है अपने खुशी को बहुत अधीक तरीके से बया करना जैसे क्रिकेट टीम अगर जीती है वर्ल्ड कप भारत की अगर क्रिकेट टीम वर्ल्ड कप जीती है तो हम क्या करते है उस टाइम पे क्रेकर के साथ अपने खुशी को प्रजेंट करते हैं लेकिन हैपी जो होता है हैपी सिंपर ठीक के मैं खुश हूँ इतना मुला बहुत है अगर आप सोचे अगर आप competition के ध्यारी कर रहे हैं simple आपने के MTS का exam दिया या कोई senior exam दिया आप simple अपनी तरीके से ध्यारी कर रहे थे और अचानक से आपको पहला चले ही आपका जो score है आपकी जो joining होई है all over India top 1 rank पे होगी है तो आपकी जो conditions होगी खुशी की वो क्या होगी jubilance आपका मन करेगा कि मैं cracker फोडू हूँ मतलब मैं आतिस्म बाजी करूँ मिठा ही बटवाऊं तो ऐसी condition क्या होगी jubilance होगी अगर आपका simple qualify होते है आप आपको जानी मिलती है आपकी rank जो है बहुत ही rare ही rank है बहुत ही roughly rank है बट आपकी joining हो चुकी है तो उस conditions में क्या होगा आप एक happy वाली condition में होंगे ठीक है jubilance मतलब जब अपने खुशी की सीमा काफी चरम सीमा पर हो और happy का मतलब केवल खुशी और intuitions का मतलब होता है अपने अंतरात्मा की आवाज और conflict का मतलब होता है dispute ठीक है तो इसका जो right answer होगा वो बच्चो होगा इसका जो right answer होगा बच्चो इसका right answer होगा conflict conflict का मतलब dispute करना या फ्रे करना ठीक है अब हम बढ़ते है question number third की होगा question number third हमसे कहता है क्या कहता है maverick most time questions बच्चो maverick maverick भी कई बार exam में पूछा गया है तो मैं बार बार नहीं बोलूगा कि exam में पूछा गया exam में पूछा गया आप बस यह समझे कि आपके सामने जो भी question में present होने वाले है वो previous exam में कहिना कि पूछे गया है चाहिए वो SSC के MTS exam में पूछे गया है NDC के exam में पूछे गया है ठीक है देखो maverick का जो exact जो meaning होता है ठीक है वो उसको बोलते है और्थोडॉक्स और्थोडॉक्स तो मेनिंग मैं आपको बता दूँ कि ऐसा person जो पूरी तरह से क्या हो independent हो मतलब 37 विचारों वाला हो उसे भी रोख रोग नहीं हो अपना मतलब life को खुदी वो lead करता हो ठीक है देखिए options जो पहला options है हमारा sophisticated इसका मतलब होता है विवे की मतलब उद्धिमानी ancient का मतलब होता है प्राचीन modern का मतलब होता है हमारा आधुनिक भारत जो से हम बोलते है ठीक है और c जो होता है conformist इसका मतलब होता है निर्भर अब आप जिना बताएं कि इसमें से आपके recording right answer क्या होगा आपको मैंने इतना hint दे दिया कि maverick वो person होता है जो स्वेत्यंत्रे विचारों वाला हो ठीक है तो इसका जो right answer जो होगा देखिए आप कभी में ना एक गलतिया प्रीज मत करिएगा देखिए इसमें क्या पूशा गया है उपर हमको सुननिमस नहीं बताना है हमको यहां बताना है क्या opposite word ठीक है maximum बच्चे यहां पर गल्दी कर जाते हैं कि उपर का meaning क्या है वो नहीं पूशता यहां पर हमसे पूछ रहा है वो opposite word तो maverick का मतलब होता है आप निर्भर जो इंसान हो independent ठीक है confirmist ठीक है तो ध्यान दीजेगा आप कभी अगर exam attempt करते हैं exam देने जाते रियल exam तो वहां पर कई बच्चे ऐसी गलती कर देते हैं और मैं नहीं चाहता है कि आप ऐसी कोई गलती करें ठीक है अब हम बढ़ते है question number 4 की ओर Refute Refute का जो मतलब होता है वास्तर में वह होता है खंडन करना किसी बात का किसी की बात को बीच में काड़ देना या खंडन करना ठीक है इसका भी हमको again opposite word ही देखना कि इसका opposite word क्या है उपर नहीं लिखा लेकिन जो अभी पीछे part आया था यह उसी कई part है मारे पास में मतलब opposite word ही हमको इसाँ पर देखना है ठीक है दिखिए bluff होता है bluff master आपने movie देखिये होगी अभी शेक बच्चन की वो इंसन क्या करता है और उको cheat करता है धोका देता है तो bluff का मतलब क्या हो गया धोके बाच बी जो है अब hold का मतलब होता है किसी का समर्थन करना ठीक है किसी को support कर करना option c जो होता है अब keep मतलब पालन पोशन करना जैसे छोटे बच्चे होते हैं हम उसका क्या करते है पालन पोशन करते हैं तो वो अब keep conditions में होता है छोटा बच्चे और deny का मतलब होता है किसी बात को खंडन करना ठीक है इसका मतलब होता है तो refute का मतलब होता है किसी बात को इनकार कर देना, किसी बास का खंडन करना, refute का मतलब, तो इसका हमको opposite देखना है, वो होगा uphold, मतलब समर्थन करना, ठीक है, uphold क्या होगा, ये वर्ड होगा, समर्थन करना, इसका मतलब क्या होता, refute का मतलब, समर्थन ना करना, खंडन करना, और uphold का मतलब, समर्थन करना, त पाट हमारा क्या होगा इसका अपोजिट होगा question number five question number five जो होता है and join maximum बच्चे इस five को क्या होता है join का मतलब join करना नहीं होता maximum बच्चे सो समझेंगे join करना मतलब जोड़ना इसका अपोजिट क्या होगा separate करना be options पर टिक लगा कि अपना आगे बढ़ जाएंगे बढ़ यह आपका answer बढ़ कलाता होगा ठीक है sorry बच्चो देखे and join का जो मतलब होता है वो होता है अर्जि करना अपनी बात को किसी दूसरे वेक्तित सामने कहना या फिर इसको कैसे है request करना ठीक है देखे options यह जो है इसका मतलब होता है बिखेरना ठीक है disperse का मतलब होता है बिखेरना separate का मतलब होता है अलब करना forbid का जो मतलब होता है वो होता है prevent करना किसी चीच को prevent का मतलब किसी को रोकना किसी गलत काम से इंसानों को गलत काम करना तो हमसको रोक रहे है हम लोग उसको prevent कर रहे है, मतलब forbid कर रहे है और 4C का मतलब होता है 4C का मतलब होता है gas करना, अनुमान लगाना, ठीक है तो इसका जो answer होगा, वो होगा किसी को रोकना, मतलब C ठीक है, forbid मतलब enjoyin पे हमने urge करा, हम के कर रहे है forbid कर रहे है, किसी विक्ति को रच करने से का कर रहे है रोक रहे है, ठीक है question number 6 ये एक नया part है बच्चो, ठीक है इसमें बोज़ता है, idioms and phrases 4 alternatives are given for the idioms phrases, choose the word which best expressions ठीक है, जिसको हम हिंदी में कहते हैं, अक्चली महावरे ठीक है, इसमें क्या होता है कि एक बड़ा सा sentence हमको देता है ठीक है, उसका जवाब हमको एक single sentence में replace करना होता है ठीक है, देखे what होता है, chip on your shoulder, इसका मतलब होता है कि past की बात को सोच कर दुखी होना maximum लोग क्या होते है इतिहास को सोचते रहते हैं इससे संबंदित है, तो आपको मैंने इतना option दे दिया इतना hint मैंने आपको दे दिया, अब सही option क्या आप चूज कर सकते है मेरे recording, ठीक है उम्मित करता हूँ कि आपने इसका right answer निकाल गिया होगा, इसका right answer है D, upset about something तो इसका right answer क्या है D, ठीक है देखे बच्चो next questions में बढ़ने से पहले एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा आप से कहना चाहूँगा कि आप सफलता पाना चाहते हैं तो खुद को कम से कम मतलब कि खुद से कम से कम week में एक mock test प्लीज जरू सौलप कर अगर ये mock test के मतलब से क्या होगा आपका कौन से subject week है mock test English का नहीं mock test complete जो भी आपका exam आने वाला है जिस पर भी आपने target set कर रखा है कि हाँ मुझे इस exam को correct करना है तो week में कम से कम एक mock test देजिए exam जो पास है तो daily पर एक mock test आप attempt करिए देखे क्या होता है कि अगर आप mock test देते हैं तो आपको परहा चल दाए आपको कौन सा portions कौन सा section कौन सा subject week है उस पर आपको काम करने की आवशक्ता है उस पर महत करने की आवशक्ता है ठीक है अब मेरी coding आप कम से कम week में एक mock test देजिए अगर आपके बास exam में चार महिने बचे हैं तो अगर आपके दिजाम में मातर 15 से 20 दे बचे हुए है तो आपको कम से कम maximum time अपना study में spend करिए खर्च करिए अपना maximum time study में कहीं पर भी हो सके जाइए पढ़ने के लिए घर पर study कर सकते हैं घर पर study करिए अगर बस separate room है वहाँ पर study करनी है उस पर please कोई भी लापरवाई मत करना कुछ भी skip मत करना तो बचों उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी लाए पसंद आई होगी library join करने की सरकाली library काफी जगे पर होती है अगर आपके यहाँ पर नहीं है speed slow हो लेकिन अच्छी यह पढ़ने की ठीक है यह नहीं कि आप धेर पढ़ रहा है धेरी पढ़ने प्लेट रहे हैं धेरी पंद्रवीश पढ़ रहे हैं बड़ एक्जाम में आपको सही वक्त पे कोई चीज याद नहीं आ रही है तो वो पढ़ने प्लेटने का या धेर पढ़ने का कोई पाइदा नहीं है इस वीडियो का आप नियान से देखिएगा इस वीडियो का आप बोचे कर दो दुबारा एक बार पिले करके अपने सारे रूल सारा अब लिख रहे हैं तो उसको revise करिएगा ठीक है इस पाइल दा बीन्स भी बोलते हैं इसको ठीक है ना इसका जो मीनी होता है वो होता है विभीशन रावन का भाई रावन का भाई जो था वो था विभीशन आपने देखा होगा आपको पता होगा जिसेरे के टाइम पे इनका भी पुतला जो होता है तो इस पाइल दा बींस का मतलब होता है घर का भेदी लंका ढाहे मतलब इस पाइल दा बींस का नाम क्या था बींस जो अब सब्जी खाते है ना विभीशन को बींस काफी पसंद थी इस तरह से आप लोग वर्डों को याद कर लेजिए और इसका इडियोंस और फ्रेजिद आपको याद हो दाएगा तो डिस्क्लोज़े सीक्रेट तो इसका राइट आंसर क्या होगा बीं ठीक है देखिए जो कॉंडेमन होता है कॉंडेमन का मतलब होता है बुराई करना मैश मतलब होता है किसी चीच को भिगार देना मतलब हम कहते है कुछी मैश कर दो मतलब मिक्स कर दो मिला दो जो उसकी सही अबस्ता होती है उससे हम लोग क्या करता है उसकी जो फिगर होती है उसको हम चेंज कर देते हैं टीक है मैश अब करना मिलाना इसका जो राइट आंसर मैं और high water, इसका मतलब होता है, चाहिए जितनी भी रुकावट हो या दिक्कते आए, मैं इस काम को करकर रहूंगा ऐसा person, ठीक है, तो रुकावट या फिर दिक्कते, इसका मतलब है, जब पानी क्या होता है, काफी हाई होता है, अगर आपकी सरीर से उपर आपको पानी पहुंच जाए, किसी भी समुद्र का, तो क्या होगा, आपके सामने एक आपस्टिकल आदेगे, एक रुकावट आजएगी, बाहर निकलने के लिए, तो इसका जो राइट आंसर होगा, वो पास B, देखे, एक जापल दिया, आपके सामने में है, आपके समय में, इसका मस्का बद दूवी धा, लेकिन यहां पे जो राइट आंसर हो है, हमारे पास B, देखे, एक्जांबल दिया है, आपके सामने में हा, they had been selling stolen cars four years before the police catch up with them, ठीक है, a seat for a passenger behind a motorcycle question 9 हमसे कहा रहा है ठीक है लेकिन इसमें जो कहा रहा है सिर्फ one word substitutions मुहावरा और substitution दोनों सेम से होते हैं लेकिन इसमें क्या होता है इसमें main आपका main टर्लिट यह होता है कि इसमें लंबे से sentence को एक single word से replace करना होता है मतलब सीधी बात नो बकवास ठीक है मतलब लंबे sentence को simple sentence में हमको replace करना है simple word में replace करना है sentence को word के साथ replace करना है ठीक है अब यहाँ पर हमसे बूच रहा है हमसे की motorcycle के पीछे की seat को हम क्या बूलते है motorcycle जो होती है या scooter जो होता है उसके पीछे की seat छोटे की उसमें क्या बोलते भूढ़ते हैं, यह हम से पोछ रहा है, देखिए जो पिलियन होता है ऑपढ़े को पाज, बताऊंगा option जो भी है हमारे सामने, इसको हम बोलते हैं छगर इसको हम बोलते हैं छॉफर, टेखिए चॉफर देखिए को जो मतलब होता है, वो होता है driver और kurator का मतलब होता है हमारे पास में किसी कोई मिष事情 होता है जो head होता है जो कने चार छॉदा है उसको बनता है क्यूरेटर और comfortर मतलब बोलते हैं हम लोग sofa set comfort से बना है अगर हम sofa में बैठते तो हम कैसा sync करते है comfort फिल करते हैं तो comforted से बना है sofa set, अब आते हैं option number A पे, देखिए pillow का मतलब क्या होता है, pillow का मतलब होता है तक्या, pillow मतलब तक्या, और उसको छोटी बहन क्या होगी, pillion बोलते हैं उसको, छोटी सी गदी, ठीक है, तक्या का छोटी रूप क्या होता है, गदी, गदी कैसी होती है, तक्या से बहुत छोटी होती है, और motor cycle की back की जो seat होती है, वो क्या होती है, pillion होती है, उसको हम बोलते है, क्या बोलते है, pillion, आप इस से याद कर लिजिएगा, pillow की छोटी बहन क्या है, pillion, ठीक है, question number 10 क्यों आगे बढ़ते हैं, इसमें हम से बूछता है, soldiers who fight on horseback, जो घोड़े पर, इसमें है, देखे options, यह जो है हमारे पास, वो है cavalry, ठीक है न, तो इसका meaning होता है, इसका meaning चलोगा, वो बाद बताऊंगा, ठीक है, देखे infantry क्या होता है, infantry होता है, जो पैदल सानिक होता है, वो battalion, army of unit, मतलब कुछ लोगों की battalion मिलकर के, एक battalion बनती है, कुछ लोगों का स add होता है, बोत है lieutenant, colonel, कभी कभी exam में lieutenant की spelling भी पूछता है, कि lieutenant की सही spelling क्या होती है, आपको 4 option देगा, उसमें 3 के spelling वो गलत होगी, एक की right होगी, तो lieutenant, cigarette, यह कुछ word होते हैं, उसकी वो आपसे right meaning पूछता है, तो आप यह देख लिजेगा, और मैंने अपने mock test में भी इसक कर लिजेगा, देखिए इसका right answer है, वो होता है, cavalry, right answer होगा, इसका A, ठीक है, जो घोड़े पर बैट कर युद रड़ता है, उसको हम क्या बोलते है, cavalry, ठीक है, अब बढ़ते है question 11 के हो, question 11 है, a large sleeping room with several bed, एक ऐसा बड़ा सा room, जहां पर क्या होते है, बहुत सारे bed लगे होत हैं, ठीक है न, यह room, सभी जगे आपको मिल जाते हैं, असानी से, यह ऐसा room जा बड़ा सा hall होता है, जहां पर 20 से 25 लोग, एक सांथ रहते हैं, एक सांथ, काफी सारे bed लगे होते हैं, उनके अरावन के लिए, बढ़ा, बहुत बड़ी एक type का hall होता है, उसको मुत धर मिसाल ठीक है, दीक है, प्राइबिट होटल में तो क्या होता है, separate room, separate family, privacy बहुत जादा होती है, लेकिन यहां पर privacy बहुत कम होती है, ठीक है, इन शॉर्ट यह था इसका समझाने का आपको परफल्स, इसको जो right answer होगा, वो होगा, doymetry, doymetry, मतलब B इसका right answer है, domicile मतलब रहने का जो इस्थान होता है, ठीक है, उसको हम बोलते है, domicile, lounge जो होता है, हमारे पास, इसको हम बोलते है, lounge को actually हम बोलते है कि जो hotel होता है, hotel का open area होता है, खुली जगह, उसको हम बोलते है, lounge, ठीक है न, काफी बच्चे इसको अपना सही answer मान रहे होंगे, लेकिन बट वो lounge में सो सोना एलाओ नहीं होता, तो बैट लगा कर सोना तो बहुत दूर की बात है, ठीक है, lounge मतलब hotel का खुलासा जो बरामदा होता है, उसको हम बोलते है, lounge, ठीक है, आगे बढ़ते है, हाँ, एक बड़ और एगयास में, a, dormant, dormant जो होता है, dormant को बोलता है, inactive, तो यहाँ पे, ज for housing airplanes, ठीक है, जहाँ पर airplanes को रखा जाता है, तो उसे के कहते है, a, b, c, d, 4 option आगे आपके पास में है, इसका जो right answer होगा, बच्चों, वो होगा, hangar, ठीक है, dockyard होता है, यह सभी term जो है, aeroplane से संबंदी थी है, ठीक है, बड़ जहाँ पे aeroplane रखे जाता है, उसको बोलते है, hangar, hangar, और जहाँ पे aeroplane repair होते है, उसको बोलते है, dockyard, aerodrum होता है, हवायड़ा, cockpit का मतलब होता है, chamber, जहाँ पे pilot वगरा, पूरे हमारे aeroplane को control करते है, उसको बोलते है, cockpit, room, ठीक है, तो इसको जो right answer होगा, वो होगा hangar, ठीक है, यह भी questions कईबार exam में पूछा गया, बच्चों, इसको आप note कर लीजेगा, अब मैं बढ़ता हू पार्ट जो infected हो गया है, सड़ गया, गल गया है, उसको जो अलग करा जाता है, उस पार्ट को जो काटा जाता है, इस परिकिरिया को हम क्या बोलते हैं, ठीक है, इसका जो right answer होगा, वो होगा B, amputate, amputate का मतलब होता है, amputate बोल सकते हैं, इसका मतलब होता है, काटना, ठीक ह Rampage का मतलब होता है Ogre और Inkambations का मतलब होता है कि जब मुर्गी किसी जब मुर्गी अंड़ा देती है तो वो अंड़े को सेकने के लिए उसके उपर बैठ जाती है ठीक है जिससे कि उसके जो अंड़े के इनदे जो उसके बच्चे हैं उसको एक proper पर एक favorable temperature मिल सके, इस परकेरिया को हम बोलते हैं, in-combations, biology के student ने ये word काफी बाट देखा होगा, तो biology में ये word काफी use करा गया है, तो इसलिए आपको इसमें निकानना है, इस question पूछा गया था, to cut off a person, infected body part, तो इसका जो right answer होगा, वो होगा, amputate, बढ़ते हैं आगे question number 14 की ओर, 14, 15, 16, यहाँ पर हम से कुछ अलग पूछने चाहता है, हम से बोल लाए कि कौन से part में error है, वो चार्टना है हमको, तो अगर किसी part में error नहीं है, तो फिर हम answer लाएंगे अपना, D, no error, देखिए बच्चो, SSC के MTS, LDC, सीजर के exam में इस तरह के questions पूछे जाते हैं, ठीक है, जिसमें आपको चार option दिये होंगे, या दिये होते हैं, ठीक है ना, बट banking में क्या होता है, banking में इसकी जो statement है, वो बढ़ जाती है, मतलब इसमें 5 option आपको देगा, banking exam में, ठीक है, बट ऐसे C में जो questions पूछे जाते हैं, काफी basic questions पूछे जाते हैं, find the error के लिए, कि कौनसे part में error है, उस्चेश के लिए, ठीक है, अब देखें, बढ़ते हैं आगे, question number, हमसे 14 कहरा, one should respect their elder, part D, no error, अगर इस part में कहाँ पे error है, हमको देखनी है, अगर part में error नहीं है, तो हम D अपना answer आख कहेंगे, ठीक है, देखें, one एक pronoun है, इसका positive case, once होता है, ठीक है, there नहीं होता, तो part C में जो हमारे पास होगा, वो error होगा, ठीक है, यहाँ पे जो आएगा, यहाँ पे once होगा, तो part C में हमको कहाँ मिलिया, error मिलिया, question number 15 में है, my SST teacher told me that the earth moved around the sun, देखें, यहाँ पे जो यह told है, told हमको past tense indicate कर रहा है, ठीक है, और moved भी हमको क्या कर रहा है, indicate कर रहा है past tense, और यह पूरा sentence, अगर आप पढ़ते हो, तो madam ने कुछ गलत नहीं बोला, madam ने सही बोला है, मतलब यह क्या universal truth है, ठीक है, तो पहला sentence अगर past में है, तो second sentence हमारा universal truth होले case में, past में नहीं आएगा, यहाँ पे moved के जगे पर क्या होगा, moves, यहाँ पे S आ जाएगा हमारे past में, ठीक है, question number 16 में हमसे बूचता है, I am extremely busy today, am and take, am and take, तो इसमें जो है, यह tag वाला questions है, ठीक है, tag वाले questions को solve करना काफी easy होता है, देखें, इसमें I am वाले sentence का, जो question tag है, वो actually गलत है, ठीक है, part C में error है, ठीक है, देखें, I am and tie, नहीं होता है, कभी भी ऐसा नहीं होगा, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर होगा, आपका right answer, are and tie, ठीक है, are and tie, तो part C में जो होगा, हमारा इसमें error होगा, ठीक है, question number 17 की तरह हम बढ़ते हैं, question number 17, हमसे उसमें ये कहता है, यहाँ कि उस company को छोड़े हुए, मुझे दो साल हो चुके है, it has been two years since I have left that company, ठीक है, देखें क्या होता है, कि इस तरह के जो grammatical structure होते हैं, तो इसमें since के बाद, हम past simple tense का use करते हैं, इसमें जो have दिया है आपको, ठीक है न, जी जो have इसने दिया है, यहाँ पर have का use नहीं होगा, यह यहाँ पर इसने फाल्तु में यूज़ कर रख रहा है, आपको confuse करने के लिए, तो इसमें जो part C में हमारे पस क्या होगा है, यहाँ पर error होगा, इसको हम बोलेंगे, it has been two years since, left that company, ठीक है, part C में error होगा, have यहाँ से क्या होगा, हट जाएगा, इसे cross लगाईए, question number 18 हम से कहता है, in intelligence, she is better than any student in the class 9th, मतलब कि better than के बाद हम हमेशा, better than के बाद हम हमेशा, याद रखेगा बच्चों, हम हमेशा any other का use करते हैं, ठीक है, any other का use करते हैं, यहाँ part C में error है, यहाँ पर other इसमें नहीं दिया है, आपको other यहाँ पर joint करना पड़ेगा, any other student आपको बोलना पड़ेगा, ठीक है, कौन से part में error है, यहाँ पर part C में यहाँ पर error होगा, मैं again repeat कर रहा हूँ better than के बाद हम हमेशा any other का use करते हैं बस, notes में आप इतना लिखिए है अगर exam में आपको सिफ पूसता है अगर आपको rule याद होता है तो फटा फटा अपना right answer लगा के आ जाएंगे question number 90 हम से कहता है I have already completed my project and so has my sister ठीक है यहाँ पुरा sentence गया है तो यहाँ पे जो मतलब है कहने का वो यह है कि मैंने अपना project complete कर दिया है और मेरी sister ने भी project complete कर दिया है तो इस repetition, इसमें क्या हो रहा है यह repeat हो रहा है sentence बलब एक बात अपने लिए बोल रहा है project के बारे में और same बात repeat कर रहा है अपने sister को ले करके, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, so लगाते हैं, हम यहाँ पर ऐसे case में, जो होता है, so लगाते हैं, right है, फिर हम has या have का प्रियोग करते हैं, has भी लगा, यहाँ यहाँ पर right है, और उसके बाद क्या आता है, subject आता है, मतलब my sister, तो यहाँ पर क्या है, सब को सही चल रहा है, तो part D, यहाँ इस sentence में, कोई भी error नहीं है, ठीक है, बच्चों मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप भी अपने answer, जिनका English section काफी अच्छा है, काफी उनको, वो score करते हैं, mock test में, अगर वो attempt कर रहे हैं, ऐसे बच्चे, तो अपना score मुझे final बना के, आप comment box में लिखके, प्रीज जरूर भी जएगा, और उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको ये सबी questions पसंद आ रहे होंगे, आप इसके notes बना रहे होंगे, जिसको नहीं आता है, आप बढ़ते हैं, question number 20 की ओर, देखिए इसमें क्या है, हमसे fill in the blanks, पूच रहा है, with appropriate word, given in the options, जो भी options में appropriate word आपको लग रहा है, वो इसमें आपको fill करना है, ठीक है, fill in the blanks है, हमारे पास में है, देखिए, इसमें question number 20 में हमसे बोला, since he mashed up things, since he mashed up things, I gave him dash of my mind, ठीक है, मतलब कि उसने काम बिगाड़ दिया था, इसलिए मैंने उसे क्या है, डाट लगाई, तो देखिए, यहाँ पर जो part D है, हमारे पास में, peace, peace of mind होगा यहाँ पर, इसका मतलब होता है, मन की सांती, ठीक है, यह एक idiom phrases है, peace of my mind, ठीक है, इसका मतलब होता है, कि किसी को नाटना, किसी को फटकार लगाना, peace of my mind, यहाँ पर होगा, यह phrases है, तो जो part D है, यहाँ पर, part D हम चूज़ करेंगे, यहाँ फिल करेंगे, peace, मतलब, since he messed up things, I gave him, peace of my mind, ठीक है, question number 21, he was sacked up from the job, because, he was dash, of his duties, question number 20 में कह रहा है, कि उसको नाकरी से निकाल दिया गया, क्योंकि वह duties को, या duty के परति कैसा था, कोई इंसान, अगर duty के परति, aware होगा, part C, उसको निकाला जाएगा, कभी ने निकाल सकते हैं उसको, तो part, यह जो, C दिरेक्टा option, यह तो हो नहीं सकता है, आपर, ठीक है, अब हम बोलते हैं, पर यह part, जो D है, इसका मतलब होता है, सचेत, जो इंसान सचेत होगा, तो उसको भी निकालनी सकते हैं, हम लोग, ठीक है न, और ignorant, आप आईए, part A में, ignorant, ignorant का मतलब होता है, अज्यानी, जिसके पास ग्यान ना, उस काम को करने का, तो यहाँ पर जो फिल करेंगी, हम लोग करेंगे, जो इंसान अज्यानी होगा, जिसको काम की अज्यानी नहीं होगी, उसी को हम लोग क्या करेंगे, जो आप से निकालेंगे, तो यहाँ पर जो appropriate word जो बन रहा है, हमाई जो condition फुल्फिल कर रहा है, sentence को पूरा करने की, वो कर रहा है, यह मतलब ignorant, अब हम बढ़ते हैं, question number 22 की ओर, C was extremely upset about the treatment and was dash on about the ठीक है, लगातार सिकायत करने को, लगातार चिलाने को, हम renting बोलते हैं, ठीक है? उसके साथ क्या हो गया, वो actually बहुत ही उदास थी, क्योंकि उसके साथ क्या हो गया, unfair treatment उसके साथ करा गया, ठीक है? तो लगातार चिलाना, लगातार upset होना, ऐसी condition को हम बोलता है Ranting R-A-N-T-A-N-G Ranting ठीक है तो इसको जो right answer होगा वो होगा हमारे पास B ये last part है ठीक है आपका sentence improvement का इसमें क्या हो गया इसमें होता क्या है ऐसे sentence में क्या हो गया आप देखेंगे कि कहां पर error है यहां पर क्या होगा जो भी part underline है उसको हमें replace करना है अपने चार options में से ठीक है तो यहां पर यह होगा कि आपको sentence काफी carefully पढ़ना है अगर आपके grammar के rules सारे clear है तभी आपका ये answer right होगा ठीक है 23, 27, 25 ये 3 questions हम अभी all solve करेंगे अगर आपका grammar का portion काफी weak है तो मैंने Lucent grammar जो book आते हैं English के उसके लिए मैंने basic rule इस वीडियो में upload कर रहे है ठीक है मैं आपको दो playlist अभी दिखाऊंगा पुस्समें बाद इसी वीडियो में आपको show होगी उस पे आप click करना Lucent की book आपको मिल जाएगी basic rule आप उहां से सिक सकते हैं और इसी के साथ मैं अपनी playlist और इस वीडियो में show करूँगा जिसमें वोगाप का MTS का English का mock test इसको बोलते है spotting error अब उसमें देख लिजेगा आपको जो भी suitable लगे वैसा आप करिएगा देखि कुशन नमर्टेइस He is not used to wake up early देखि यूस्टू के बाद वर्प की first form तब आती है जब इसमर नहीं आता ठीक है तो यहां पर क्या हो रहा है इसमर आ रहा है ठीक है जैसे हम बोलते हैं I used to इसमर यहां पर नहीं आया He is sorry he used to यहां पर भी इसमर नहीं आया एक example आपको दिखाते हम चलो मैं cricket खेरा करता था मतलब I used to play cricket I used to play cricket but यहां questions में क्या है is आया है तो यहां पर क्या लगेगी ing form का use होगा अगर is MR आये तो ing form का हम हमेशा use करते हैं वेकिंग नहीं होगा वेकिंग अब होगा मतलब age होगा हमारा right answer होगा हम लोग sentence इंप्रूमेंट में option से एक अपना टिक लगाएंगे और आगे questions में बढ़ जाएंगे अपने real exam में ठीक है जिसको rule अगर clear है तो वो काफी असानी से इन सब के आसर दे रहा होगा काफी अच्छे question थे यह exam में पूछे गए थे question number 24 में मैं से खम से कहता है I have had many bitter experiences in the past देखिए यहाँ पर क्या होता है यहाँ पर पूरा sentence जो है have आया है है का मतलब यहाँ पर जो sentence लिया है वो लिया है as a helping verb के लिए ठीक है और had जो आया है वो है regular regular verb के लिए यह दोनों fit better है कोई दिकरते हैं sentence में तो यहाँ पर पूरा sentence जो है यहाँ पर हमारा right है हम लोग लोग रहेंगे right answer no improvement question number 25 you must not ठीक है deviate to the agreed route देखिए इसका rule भी काफी basic rule है जो deviate है deviate के बाद हम हमेशा यहाँ पर from लगाते हैं deviate के बाद हमेशा from आएगा तो आप चेक करिए from कहाँ पर आ रहा है part c में हमको जो यह है from मिल रहे हैं ठीक है तो हमारा right answer क्या होगा c तो बच्चो इसी के साथ हमने one से लेकर के 25 तक questions करें ठीक है अगर आपने इसको पूरी इमानदारी से attempt करा है तो बहुत अच्छी बात है अपना score आप मुझे comment box में लिखके भीज सकते हैं अगर आपको अजीब लगता है कि सब लोग मेरे comment box को अगर read करेंगी मैंने क्या score भीजा है कोई क्या सोचेगा सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग अगर आपको comment box में भीजने में दिखके देख कोई बात नहीं मुझे mail कर सकते हैं mail पे अपना score भीज जीजिए नहीं भीजना कोई बात नहीं लेकिन अपने साथ आप इमानदारी बनाय रखिए इस चैनल पे पूरा faith करने के लिए आने करने के धन्यवाद अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो like करिएगा share करिएगा देखिए share करने के लिए मैं आपको force इसलिए करता हूँ तो काफी सारे आपके friend होंगी जो काफी महनती होंगे life में कुछ खरना चाहते हैं competition को crack करना चाहते है बट उनके पास सही guidance नहीं है तो पढ़ने वारे जो भी आपके friend है उन तक इस वीडियो को share करिए ठीक है बागी उनसे यह मत बोले कि like करिए subscribe करे ये करे वो करें वो उन पर depend होता है कि वो क्या करता है ठीक है बट आपका इतना काम है कि इस वीडियो को अपने friend तक share करिए बागी उसकी headache कि वो इसको कितनी मानदारी से fulfill करता है A4 page पर not करता है या फिर नहीं करता है playlist watch करेगा या फिर नहीं करेगा वो इस पर depend करता है ठीक है आप किसी को force नहीं कर सकते है ये करना भी नहीं है मैं आपको इसकी राय दुंगा भी नहीं कि जब अजसी किसी को बोलोगी like करे like करे अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो ही like करना otherwise मत करना देखे 25 questions ये वह question थे जो real exam में पूछे रहे थे past में चलिए जोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो आपकी मर्जी हो तो like प्ली जरू करिएगा share करिएगा जो पहली बार देख रहे हैं उसे subscribe करिएगा और दोनों जो ये playlist आपके सामने side में खुल के आ रही है ठीक है क्लिक करिंगे तो आप diet को subscribe कर सकते हैं ठीक है चलिए जोस्तों लेता हूँ आपसे best wishes for your exam मिलता हूँ जल देख नए वीडियो के साथ उन्नती competition classes के पूरी team के और से best wishes for your exam आपका exam बहुत अच्छा जाए जो भी आपके exam होने वाला जो भी आपने rule पढ़े है सही वक्त पे आपको वो ग्यान काम आए ग्यान वही है जो मुसिबत में काम आए ठीक है notes बनाते रहिएगा जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ में यह दो आपसे अरविदा मिलता हूं जल देखने वीडियो के साथ बाई धन्यवाद